कि माइनस वी ओवर एच स्केर साइट अब यह हमारा मैंने एक्स्प्लेइन कर दिया कि यह प्लैसियन उप्रेटर है सियन उप्रेटर लेप्लैसियन उप्रेटर आ गया तो अब हम बेसिकली क्या करेंगे डिफर्ट फार्माप शुर्डिंगर वेव एक्वेशन निकालने के लिए अब कुछ इस तरह करेंगे कि यह जो हमारे पस प्लस स्केर वाली वैल्यों थे इसको एक्वल्स के उस साइड पर जाएंगी यानिके डैल्सकेर साइज इक्लस टू माइनस 8 π2m over 8 के साई into e minus v हम इसके अंदर थोड़ी सी रेनोवेशन ला सकते हैं, वो किस तरह ला सकते हैं, यह पूरी की पूरी वैल्य को पहले e के साई मल्टिप्लाइ कर सकते हैं और बाद में v के साई मल्टिप्लाइ कर सकते हैं क्योंकि यह दो अलग अलग वैल्यूज हैं, चले जी वो करके देख लेते हैं डेल स्केर साई जो हमारे पास आएगा, वो आएगा पहले यह पूरी वैल्य को e के साई करेंगे तो minus 8 pi square m e psi over h square 1 minus यह वाला और 1 minus यह वाला यह minus minus plus होगे, यह बन गया 8 pi square m v psi over h square अब हम क्या करेंगे, कि यह जो हमारे पास equation आगी है हम कुछ इस तरह करेंगे, कि यह पूरी की पूरी जो equation है क्योंकि हम ने यह वाली चीज़ें कुछ थोड़ी सी जो extra हैं, उनको खतम करना है तो उसके लिए क्या करेंगे, हम इस equation को multiply कर देंगे 8 square over 8 pi square m से इससे क्या कर देंगे, पूरी equation की left hand side को भी और right hand side को भी क्या कर देंगे, multiply कर देंगे multiply by this equation अगर हम दोने तरह multiply कर देंगे, फिर इससे कोई issue नहीं होता क्योंकि वो दोने तरह वापस में कट सकती है और दोबारा वो equation आ सकती है तो इदर जो हमारे पास आएगा ये इस side पर जब left hand side पर होगा multiply तो ये ऐसे कैसे ही आ जाएगा साथ और ये del square साई ही आ गया, is equals to आ गया इदर जब हम करेंगे, 8 square over 8 pi square m साथ है minus 8 pi square m e psi over h square ये से कट गया, 8 8 से कट गया, pi square pi square से कट गया, m m से कट गया प्लस इदर भी जब हम करेंगे तो 8 square over 8 pi square m रकम जो थी होती हमारी 8 pi square m v psi और m v psi के जो हमारे पास आ रहा था और बटा आ रहा था e square ये मेरे ह्याल से पूरी रकम कर गे बस v psi रहागे हमारे पास तो ये जो हमारे पास R हम क्या करते हैं हम कुछ इस तरह कर लेंगे के जो हमारा R है इदर से हमारा बचा e psi और इधर से जो नोन बेख रहा है वो सिरुफ और सिरुफ बच रहा है 8² और 8 पाइस केर मी डैल स्केर शाइए is equal to minus één si plus V si हम क्या करते हैं यह माइनस वाली वैल्यू उस तरफ ले जाएंगी यह प्लास हो जाएगी और यह वाली उस तरह लेके जाएंगे यह माइनस हो जाएगी तो यह हमार रपस बनेगी माइनस eight square डेल स्केर Si और eight by square है और साथ जो वी Si था वह वैसे का वैसे आ गैप अगर हम देखेंगे इन दोन रकमों में एक स्कामन आपी है वो है थेसी इकिल स्टेदा यह तर सिम्हेला उट से का मुना गया भी फंक्सष्टन यह और माइस एंस एट स्कैर देल स्कैर अवर एट 20 कियर um ब्लस वी यह भी से लिए क्यों ने कामन कौन यह olsun है ना यह जो आई है यह सारी के सारी एक नई चीज बन जाती जिसको हम कहते हैं एच और एच जो हमारे पास है वो है हैं मिल्टोनियन उपरेटर यह बहुत ही एहम उपरेटर है हमारे पास आईगन वैलिर आईगन फंक्शन में भी इसको डिफाइन किया जाएगा थोड़ा सा जो हमारे पास आएगी तो बेसिकली जो हमारा होगा वो बन जेगा यह हमारे पास जो थी वो फाइनल एक्वेशन आगी अर्विन शुरूडिंगर ने जो हमारे पास करके दे थे अब इसकी अगर हम एप्लिकेशन देखेंगे एक दूए अप्लिकेशन है तो यह बेसिकली हमारे पास अनर्जी और वेव उंक्शन को कल्कुलेट करने के लिए इसके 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 वीडियो की जरूरत हो तो कमेंट करें इन्शाला अगर पॉस्टिवल हुआ अधम अस टॉपिक पर वीडियो जरूर बनागा ओके जी बहुत सारा ख्याल रखिएगा चैनल को लाइक सब्सक्राइब कमेंट और शेयर जरूर कीजिएगा अकबर शुक्रिया अल्लाफिस